हेलो दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Lakshya coaching by आज का टॉपिक है जीएस में विटामिन्स और यह काफ़ी एग्जामों में आ गया है और ये मैं आशा करता हूँ कि आपको यह प्रश्न आगे भी मिले। चलिए हम लोग प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, कह रहा है कि विटामिन की खोज किसने की थी? तो काश्मीर फंक ने की थी। तो इसका राइट आंसर क्या है? काश्मीर फंक ने। अगला क्वेश्चन है, विटामिन डी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है कोलेक्स कैल्सीफेरॉल, कोले कैल्सीफेरॉल। अगला प्रश्न है, विटामिन ए किस रोग को दूर करने में मदद करता है? तो आपका ऑप्शन है, आंसर है जीरा फैथलीमिया नामक रोग है। ठीक, अगला प्रश्न है, कोबाल्ट किस विटामिन में पाया जाता है? आपका राइट आंसर है विटामिन बी ट्वेल्व में, विटामिन बी ट्वेल्व में। अगला प्रश्न है, आँखों की रोशनी के लिए कौन सा विटामिन जरूरी होता है? तो आपका उत्तर होगा विटामिन ए। आँखों की रोशनी के लिए कौन सा विटामिन जरूरी है? Vitamin A. अगला प्रश्न है, विटामिन ई का रासायनिक नाम है, इसका उत्तर है टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल। अगला प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम है कैल्सी स्कैर्बो एसिड, जिसे हम लोग क्या, इसका क्या नाम है रासायनिक नाम? स्कैर्बो एसिड। अगला प्रश्न है, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका उत्तर है थायमीन। इसका उत्तर क्या है? थायमीन। अगला क्वेश्चन कह रहा है, विटामिन ए और बी की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर है मैकुमल, मैकुलन ने। अगला प्रश्न कह रहा है, कौन कौन से विटामिन जल में घुलनशील है? तो इसका राइट आंसर है विटामिन बी व सी। अगला प्रश्न, कौन से फल में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? गाजर। आपका उत्तर है गाजर। अगला प्रश्न, प्रश्न रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है, के कारण से होता है? रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो आपका उत्तर है विटामिन डी। अगला प्रश्न है, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? फिलोक्विनोन, फिलोक्विनोन। अगला प्रश्न, रंधी किस विटामिन के कमी के कारण होता है? तो आपका आंसर है विटामिन ए। आपका आंसर क्या है? Vitamin A. अगला प्रश्न है, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? उत्तर है रेटिनॉल, रेटिनॉल। अगला प्रश्न, किस विटामिन को गर्म करने पर वह नष्ट हो जाता है? बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन। किस विटामिन को गर्म करने पर वह नष्ट हो जाती है? तो विटामिन आपका सी है, जिसका रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल एसिड।
अगला प्रश्न है, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपका उत्तर है बेरी बेरी रोग। आपका कौन सा उत्तर है? बेरी बेरी रोग। और ये थोड़ा ध्यान देना दोस्तों, ये जो हमारा सोलह नंबर है, कह रहा है कि किस विटामिन को गर्म करने पर नष्ट हो जाता है, तो आपका विटामिन सी है, जिसे हम लोग कहते हैं स्कर्वी एसिड कहते हैं। अगला प्रश्न है अठारह नंबर है, किस विटामिन की कमी के कारण पुरुषों में नपुंसकता आ सकती है? तो आपका आंसर है विटामिन ई। आपका कौन सा आंसर है? Vitamin E. अगला प्रश्न है, विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। आपका उत्तर क्या है? राइबोफ्लेविन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौंदर्य विटामिन किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर है विटामिन ई को। विटामिन ई को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो आपका आंसर है पेरीडॉक्सिन। पेरीडॉक्सिन। अगला प्रश्न है, शरीर में बनने वाले हानिकारक रसायन को कौन सा विटामिन नष्ट कर देता है? शरीर में बनने वाले हानिकारक रसायन को कौन सा विटामिन नष्ट कर देता है? तो आपका राइट आंसर है vitamin E. Vitamin E. Next question, मछली में यकृत के तेल, मछली के यकृत के तेल में किस, कौन सा विटामिन पाया जाता है? किस विटामिन की अधिकता होती है? तो आपका आंसर है विटामिन डी। आपका आंसर क्या है? Vitamin D. अगला प्रश्न है, चिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? चिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो आपका आंसर है विटामिन डी। आपका आंसर कौन सा है? Vitamin D. अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मंद बुद्धि रोग किस विटामिन की विटामिन की कमी के कारण होता है? आपका आंसर है vitamin B three, vitamin B three. अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमने में मदद करता है? तो आपका विटामिन बी उत्तर है विटामिन के, जिसका हम लोग रासायनिक नाम जानते हैं फिलोक्विनोन। अगला प्रश्न है, दूध में कौन सा विटामिन उपस्थित नहीं होता है? विटामिन सी। दूध में विटामिन सी उपस्थित नहीं होता है। अगला प्रश्न है, मनुष्य का ओठ किस विटामिन की कमी के कारण फट जाता है? तो आपका ऑप्शन है, आपका राइट आंसर है विटामिन बी टू के कारण। विटामिन बी टू के कारण मनुष्य का ओठ फट जाता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने के लिए कौन सा विटामिन उपस्थित या मौजूद होता है? तो आपका आंसर है विटामिन ए। अगला क्वेश्चन है और जो लास्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो आपका कोबालामिन, साइना कोबालामिन होता है। आपका साइना कोबालामिन। आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है दोस्तों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। That's all.